गरुड पुरान भारतियों पुरानों में से एक है जिसे वेद व्यास द्वारा लिखा गया है। ये पुरान संस्कृति, आध्यात्मिकता, मृत्ति और पुनरजनम जैसे विश्यों पर चर्चा करता है। गरुड पुरान के अनुसार ये मनुष्य की जीवन का उद्देश और उसके आध्यात्मिक सफर को समझाने का प्रयास करता है। आध्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात् म麼लता है इसके बारे में गरूरपुरान में काफी कुछ स्पष्ट किया गया है।lect Lynn पुरान के मुताबिक मृत्हिस आत्मा शरीर के नौ दौरों इसे किसी एक दौर से शरीर छोड़ती है। ये नोदवार दोनों आखे, दोनों कान, दोनों नसी का मूँ या फिर उसरजन अंग है। जिस विक्ति की आत्मा उसरजन अंग से निकलती है, मरते समय वो मलमुत्र त्याग देते हैं। हाला कि गरुडपुरान में इस तरह से प्रान का नित्याग ना अच्छा नहीं माना जाता। मृत्यों के वक्त इंसान की सभी इंद्रिया नस्ट हो जाती है। और वो हिल नहीं पाता। उस समय अंगुष्ट मात्र आत्मा देह से निकलती हैं। जिसे दो यम्दूत आकर उत्सरजन अंग से प्रान उस वक्ति के निकलते हैं जो जीवन बर सिर्फ अपने और अपने परिवार के लिए सूचता है। जनकल्या नहीं करता। सिर्फ धन अरजित करने में लगा रहता है। कामवासना में लगा रहता है। ऐसे लोग जब मृत्यों के समय यम दूत को तो घबरा जाते हैं और उसके प्राण नीचे की और सरखने लगते हैं इसके बाद प्रानवायू नीचे के मार्ग से निकल जाती है प्रानवायू के साथ अंगुष्ट के आकार का एक अध्रिश्य जीव निकलता है यम्राज के दूट उसके गले में पाश बान देते हैं और अपने साथ लेकर यम्लोग चले जाते हैं इस तरह की मुर्तियों एक पापी वेक्ति की मानी जाती है गरूर पुरान में भगवन विश्नु गरूर को बताते हुए कहते हैं कि जो लोग मौ मया से गरसित होते हैं और जीने की बहुत ज़्यादा चाहा रखते हैं और अपने परीजनों से जिनका मौ बहुत ज़्यादा होता है ऐसे लोग मन से वेरागी नहीं हो पाते हैं ऐसे लोग की मुत्तियों निकटाने पर आखे काम करना बंद कर देती हैं और कान से सुने देना बंद हो जाता है कफ अधिक होने लगता है और वो चाहकर भी किसी से कुछ बोल नहीं पाते ऐसे लोग परिवार के मोखे कारण प्रान नहीं चोड़ना चाते फिर यम राज के दूद बलपुर्वक उसके प्रान निकालते हैं और ऐसे में जब उसके प्रान आकवस से बलपुर्वक निकालते हैं तो आखे उल्टी हो जाती है शास्तर के नुसार मूँ से प्रान वायो का निकलना बड़ा ही शुब माना जाता है माननेता है कि जो लोग जीवन बर धर्म के मार्क पर चलते हैं उनके प्रान मुझ से निकलते हैं और उन्हें यम लोग में बहुत कष्ट नहीं भोगना पड़ता ऐसे लोगों के प्रान जब मुझ से निकलते हैं तो उनका मुझ टेडा हो जाता है शास्तों में आगे बताया गया है कि नासिका से प्राणों का निकलना भी बहुत शूब होता है गरूर पुरान के मताबिक इस तरह से उनी लोगों के प्राण निकलते हैं जिनोंने परिवार में रहते हुए भी सारे फर्ज निवाए हो और मन को वेरागी भी बना लिया हो यमलोग यात्रा में आत्मा अपने जीवन के किये गए कर्मों को सामने देखती है और अपने अच्छे या बुरे कर्मों के अनुसार उच्छे या निच्छ स्थर के लोगों में यात्रा करती है यमराज आत्मा के कर्मों का सटिक हिसाब रखते हैं और उसके अपने पुन्ने और पाप के आधार पर फल देते हैं गरूड पुरान में विबिन्न लोको और उनके विवरन को विस्तार से वर्नित किया गया है इन में स्वर्ब, नर्ग, पितु लोक आदी शामिल है आत्मा को यमलोग यात्रा के बाद उसके कर्मों के अनुसार नए शरीर का जनम मिलता है जिससे वो अपने आगामी जीवन को जीने के लिए वापस भूमी पर आता है गरूड पुरान के अनुसार यमलोग यात्रा आत्मा के लिए एक महतुपुर्ण अनुबव है जो उसे उसके कर्मों के फल सुरूप अनुवोने का उसर प्रदान करता है यह अनुवाव आत्मा को अपने गल्तिया और धार्मिक नियुमों के उलंगन को समझने में मदद करता है और उसे आगामी जीवन के लिए सही मार्चुन्ने की सीख देता है चलिए तो बात करते हैं स्वर्ग लोग की स्वर्ग उच्चतम लोगों में से एक है जहाँ पर धर्मीक और पुन्य कर्मी आत्माए बगवान के साथ आनंद पुरोट विराजमान होती है यहाँ सुक शांति और समरुद्धी का आनंद मिलता है इसके उलट नर्क लोग है नर्क लोग उच्चतम लोगों में से एक है जहाँ पर पाफकर्मी और अधर्मी आत्माए दुख और दुख के अनुबव को भोगती है जहाँ पर भयानक दंड और सजा होती है गरूर पुरान के अनुसार मनुष्य की जीवन का सबसे महतो पुल्ण समय वो होता है जब उसका अन्ताता है उस समय उसके पूरे जीवन के कर्म, आचरन और आत्मिक विकास का परिनाम होता है इस समय पर मनुष्य के दिल, मन और आत्मा में एक विशेश प्रकार के चिंता और सोच होती है गरूर पुरान के अनुसारी संतिम समय में मनुष्यों को अपने बूरे कर्मों का पश्टावा भी होता है और वो इन कर्मों के परिनामसोरूप नर्क या दुगदाई गतियों में जनम लेता है वहाँ उसके सारे पिछले कर्मों का बुक्तान होता है इसके विपरिदियादी मनुष्य के अंतिम समय में उसने अच्छे करम किये हो तो वो आत्मा स्वर गिया सुगदाई गतियों में जनम लेती है वहाँ उसको अपने अच्छे करमों का फल मिलता है और उसकी आत्मा अनंदमई भावना में रहती है गरूर पुरान अध्यात्मिक न्यान और मानव जीवन के मातो पुर्ण पहलों को समझने में मदद करता है तो दोस्तो अगले वीडियो में गरूर पुरान के बारे में और विस्तार से बात करेंगे तो ये वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताईए और मेरे चैनल के नोटिफिकेशन के लिए मुझे सब्स्राइब करना ना बूले ठीके दोस्तो तुम मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जैश्री राम